So hi everyone, welcome back again. तो ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो कि मैसेज कर रहे हैं या फिर टेक्स्ट कर रहे हैं कि मार्च सेशन होगा या फिर अक्टूबर सेशन होगा। तो यहाँ पे बात करते हैं। देखिए, पहली बात कि whatever be the session you have to continue your studies, clear? You don't have to wait कि कौन सा सेशन होगा, क्योंकि देखिए अगर मार्च सेशन होता है whole J and K will come to know that कि मार्च सेशन होगा एंड एक डिटेल्ड नोटिफिकेशन आएगी आपके बोर्ड से। You don't have to waste your time. तो देखिए, कुछ बच्चे सेकंड ऑफ अगस्त से ही वेट कर रहे थे। देखिए, पहली जो नोटिफिकेशन आई थी वो आई थी सेकंड ऑफ अगस्त को, क्लियर? कि इन्होंने कहा था कि विद इन फिफ्टीन डेज़, बोर्ड ने कहा था कि विद इन फिफ्टीन डेज़ एक डिटेल्ड नोटिफिकेशन आएगी जहाँ पे हम क्लियर करेंगे कि whether session will be October और मार्च। फिर हुआ क्या, आज की डेट जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज है twenty second of August, clear? तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी डेज हो चु-, हो चुके हैं, there has been no such notification uploaded. फिर सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को एक और न्यूज़ आती है, कहाँ पे, ग्रेटर कश्मीर में, जहाँ पे बोला जाता है कि नाइन्टी परसेंट चांस हैं कि मार्च सेशन होगा, क्लियर? एंड इसमें भी कहा था इन्होंने कि board within forty eight hours clarify करेगा, बट वो नहीं हुआ। तो देखिए हो क्या रहा है इस बीच, यहाँ पे आपका ही जो टाइम है ना वो वेस्ट हो रहा है, क्लियर? आपको वेट यहाँ पे नहीं करना है कि कब होगा क्या होगा, clear? You have to continue your studies, clear? तो जो भी सेशन होगा एक डिटेल्ड नोटिफिकेशन आएगी, whole J and K will, will come to know that. आपको घबराना नहीं है, आपको अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू करनी है। देखिए, जो बच्चे सेकंड ऑफ अगस्त से वेट कर रहे हैं तो उनका ऑलमोस्ट एक मंथ तो यहाँ पे गया ही गया, क्लियर? क्योंकि वो खाली वेट कर रहे हैं तो एक मंथ तो यहाँ पे गया ही गया। एंड अब अगर एग्ज़ाम आपका, चलो मैं मान के चलता हूँ, अगर ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर को होगा, यानी कि अक्टूबर सेशन होगा, तो आपका एक जो मंथ है वो ज़ाया हो चुका है, क्लियर? तो आप क्या कीजिए, आप यहाँ पे वेट ना कीजिए, आप अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कीजिए एंड बाहर जो भी चल रहा है उस पर ध्यान न दीजिए, आप खाली अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कीजिए। एंड चाहे आपका अक्टूबर सेशन होगा या फिर मार्च सेशन होगा, फिर भी आपको अपनी जो स्टडीज़ है वो कंटिन्यू करनी है, क्लियर? एंड अगर आपका अक्टूबर सेशन ही रहता है, I will continue with the videos जहाँ पे मैं आपके लिए जो प्रीवियस ईयर सॉल्व्ड पेपर्स हैं वो लाऊंगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट मैसेज थी आपके लिए कि आप वेट ना कीजिए, आप अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कीजिए। जो भी सेशन होगा एक डिटेल्ड नोटिफिकेशन आएगी एंड यहाँ पे हर एक को क्लियर होगा। Till then take care, bye bye.